नमस्कार दोस्तों, ये प्रैक्टिस सेट नंबर छः है और इसमें टोटल आपके 50 क्वेश्चन को डिस्कस किया गया है, जो आपके आगे आने वाले बिहार दरोगा और 69th BPSC के लिए महत्वपूर्ण है। इसमें History, Geography और Polity के क्वेश्चन को डिस्कस किया गया है। और ये क्वेश्चन आपको बता दें कि ज्ञान बिंदु एक कोचिंग है, उसी कोचिंग का ये प्रैक्टिस सेट है। कुछ लोग देखिए कमेंट करते हैं कि सर नया बुक लाइए। देखिए सही बात आपको हम बताते हैं फ्रेंकली कि मेरे पास देखिए फाइनेंशियल की कमी है, उसके कारण हम आगे कुछ कर नहीं पाते हैं। बहुत कुछ चाहते हैं लेकिन संभव नहीं हो पाता है। ठीक है, ठीक है, कोई नहीं, देखा जाएगा, जब तक चलता है चलाते हैं इसे। और अभी तक जो Telegram group join है, Telegram group join कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन।
जब राष्ट्रपति विधायिका द्वारा पारित विधेयक पर अपनी राय सुरक्षित रखता है तो यह किस प्रकार का वीटो है? आप सभी लोग सोच के बताइएगा ये किस प्रकार का वीटो है। तो आत्यंतिक वीटो है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंग्रेजों द्वारा लागू रैयतवाड़ी व्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन सा एक विशेषता नहीं है? इसमें से कौन आपका एक गलत है तो देख लीजिए। सरकार एवं किसानों के बीच कोई बिचौलिया वर्ग नहीं होता था, तो ठीक है। भूमि का स्वामित्व किसानों को दिया गया, ये भी ठीक है। किसान भूमि का ना तो बिक्री कर सकता था और ना ही गिरवी रख सकता था, ये आपके गलत है, कर सकता था। उसके बाद देखिए लगान की अदायगी ना होने पर भूमि जब्त की जा सकती थी, तो बिल्कुल ठीक है। इसमें गलत कौन है? तो सी गलत है और सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है? इसमें से कौन सा एक सही नहीं है? आप सभी लोग मैप निकाल लीजिए अपने पास और इसे देख लीजिए एक बार, हम बताते हैं आपको। भारत के कुल पांच राज्यों की सीमा बांग्लादेश से मिलती है, तो ये आपके बिल्कुल ठीक है। पश्चिम बंगाल, ठीक है, असम, मेघालय, नोट कर लीजिएगा, त्रिपुरा और मिजोरम, इसे नोट कर लीजिएगा और मैप में देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए भारत के कुल चार राज्यों की सीमा जो है भूटान से मिलती है, तो ये भी आपका ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, पहला आपके ये आपके भूटान है, इधर आपके सिक्किम है, ये आपके यहाँ पर पश्चिम बंगाल है, ये आपके असम है, ये आपके अरुणाचल प्रदेश है, तो ये भी आपके ठीक है। उसके बाद है कि भारत के कुल पांच राज्यों की सीमा चीन से मिलती है। यहाँ पर देखिएगा चार राज्य और एक आपके केंद्र शासित प्रदेश है, तो इस क्वेश्चन के हिसाब से इसका आंसर आपका जो है ये तो सी आपके सही होगा, ठीक है। इसके बाद देखिए कि भारत के कुल पांच राज्यों की सीमा जो है म्यांमार से मिलती है, आपके गलत है। यहाँ पर देखिएगा ये जो इसे हम पूरी तरीके से करेक्ट नहीं बोल सकते क्योंकि चार राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश है, फिर भी यहाँ पर इनमें से कोई का ऑप्शन नहीं है, तो हम सी वाले को सही मान लेंगे, ठीक है। और उसके बाद देखिए डी, डी आपकी गलत है। पांच राज्यों की सीमा म्यांमार से लगती है, तो ये गलत है। चार राज्यों की सीमा लगती है। ऊपर में आइए अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, ठीक है, मिजोरम, इसे नोट कर लीजिएगा। तो डी आपके गलत हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, तो विचार कर लीजिए। भारतीय संविधान केंद्र तथा राज्यों दोनों में संसदीय स्वरूप की व्यवस्था करता है, तो बिल्कुल ठीक है। संसदीय व्यवस्था में कार्यपालिका अपने कार्यों के लिए विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है, तो ये भी पॉइंट आपका ठीक है। तो दोनों पॉइंट आपके इसमें ठीक है और सही कथन पूछ रहा है, तो सी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। यहाँ पर समझिएगा कि कार्यपालिका का काम क्या है। सबसे पहले समझिए विधायिका, विधायिका का काम है कानून को बनाना, ठीक है, कानून को बनाना काम है किसका, विधायिका का। उसे लागू कौन करता है, तो उसे लागू जो है कार्यपालिका करता है, ठीक है। और न्यायपालिका चेक करता है कि जो कानून विधायिका बनाया है वो कानून फंडामेंटल राइट का उल्लंघन तो नहीं कर रहा है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। उसके बाद है कि दिल्ली के किस सुल्तान ने सर्वप्रथम गढ़ी मकान पर कर तथा चरी जानवरों के चराई पर कर नामक दो नवीन कर लगाए, तो किसके द्वारा लगाया गया था, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा लगाया गया था। अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? आपको याद रखना है कि जो लूनी नदी है अरावली पर्वत से निकलती है, लेकिन रण के कच्छ में आपके विलीन हो जाती है और इसकी जो लंबाई है 320 किलोमीटर है। नर्मदा नदी के बारे में याद रखिएगा, एक सेकंड रुकिए, यहाँ पर देखिए नर्मदा नदी है, इधर आपके लूनी नदी था। तो जो नर्मदा नदी है इसके बाद इसके बारे में याद रखिएगा कि आपके ये अरब सागर में गिरता है, खंबात की खाड़ी में गिरता है और इसकी जो लंबाई है 1312 किलोमीटर है। उसके बाद आई नीचे, इसके नीचे में आपके तापी नदी, ठीक है, ये भी आपके अरब सागर में गिरता है, खंबात की खाड़ी में, ठीक है। अरब सागर की पूरा आपके अरब सागर इधर और ये आपके यहाँ पर छोटा वाला खंबात की खाड़ी है। जो तापी नदी है इसकी लंबाई 734 किलोमीटर है। उसके बाद उसके बाद है साबरमती नदी, इसके बारे में याद रखिएगा, ये भी आपके खंबात की खाड़ी में गिरती है और बड़ा में बोले तो अरब सागर, इसकी लंबाई 371 किलोमीटर है। तो इसमें सबसे लंबी नदी कौन हो गई, नर्मदा, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में अनुच्छेद 365 के अंतर्गत राज्य पर राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है? बहुत ही अच्छा सवाल है। तो इसमें आपको याद रखना है कि राज्य जो है केंद्र द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करने में अगर असमर्थ है तो अनुच्छेद 365 आपके एक्टिव होगा। जैसे ही आपके अनुच्छेद 365 एक्टिव होता है तो उसके बाद 356 ऑटोमेटिक एक्टिव हो जाता है। 356 में क्या है, तो राज्यों में राष्ट्रपति शासन से संबंधित है अनुच्छेद 356।
तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल है और 360 के बारे में याद रखिएगा, ये वित्तीय आपातकाल से संबंधित है। यहाँ पर समझिएगा जो सी वाला है इसका एग्जाम्पल से समझाते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि बिहार राज्य, बिहार राज्य से एक कोई ट्रेन गुजर रही है और केंद्र सरकार के द्वारा बोला गया कि कोई एक ए नाम का ट्रेन है, इस पर हमला हो सकता है, तो इस ट्रेन को आप जो है शांति तरीके से बिहार से क्रॉस कराइए, इस पर हमला नहीं होना चाहिए। लेकिन केंद्र सरकार के बोलने के बावजूद ए ट्रेन पर हमला हो जाता है। इसका मतलब समझा जाता है कि राज्य सरकार ने जो है केंद्र सरकार के निर्देशों का पालन नहीं किया। उसके बाद तीन सौ पैंसठ एक्टिव होता है, तीन सौ पैंसठ जैसे ही एक्टिव होगा तीन सौ छप्पन एक्टिव हो जाता है। इस बात को ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि क्रियामानकृत सिद्धांत कार्य करते ही पूरा हो जाना को लेकर महावीर स्वामी का अपने किस शिष्य से मतभेद हो गया था? तो जमाली से हो गया था। जमाली महावीर स्वामी के दामाद थे। नेक्स्ट पॉइंट है कि मृदा शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ये क्लास सिक्स के एनसीईआरटी में लिखा गया है, ठीक है। मृदा शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? तो सोलम शब्द से हुआ, ठीक है, सोलम शब्द से हुआ है। जहांगीर ने अपने किस चित्रकार को ईरानी दरबार में शाह अब्बास का चित्र बनाकर लाने के लिए भेजा था? तो बिशन दास को भेजा था, बिशन दास को भेजा था। अनुच्छेद तीन सॉरी अनुच्छेद 112 में उल्लेखित संघीय बजट या वार्षिक वित्तीय विवरण को संसद के समक्ष कौन रखता है? ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा। फिर से बोलते हैं कि अनुच्छेद 112 में उल्लेखित संघीय बजट या वार्षिक वित्तीय विवरण को संसद के समक्ष कौन रखता है? ध्यान से पढ़िएगा, कौन रखता है? तो भारत के राष्ट्रपति रखते हैं। ध्यान रखिएगा, भारत के राष्ट्रपति संसद के समक्ष रखते हैं, जबकि इस बजट को प्रस्तुत करते हैं वित्त मंत्री। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग में सही सम्मिलित नहीं है? तो देखिए, क्रिप्स प्रस्ताव 1942 में आता है, बिल्कुल ठीक है। बेबेल योजना 1943 में आता है, ये आपके गलत है। बेबेल योजना 1945 में आता है। कैबिनेट मिशन 1946, इटली की घोषणा उन्नीस सौ सैंतालीस। तो इसमें गलत कौन है? तो बी ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है कि रेह, कल्लर, उसर आदि किस प्रकार के मिट्टी के अस्थायी नाम है? तो लवणीय या क्षारीय मिट्टी का अस्थायी नाम है, तो सी इसका राइट आंसर होगा। भारत के राज्यों में विधानमंडल के गठन में एक रूपता नहीं है। अधिकांश राज्यों में एक सदनीय विधानमंडल है, जबकि कुछ राज्यों में दो सदनीय विधानमंडल है। कुल कितने राज्यों का विधानमंडल जो है एक सदनीय है? मतलब कितने राज्यों में जो है केवल विधानमंडल विधानसभा है, ना कि विधान परिषद है। सबसे पहले आप ध्यान से समझिएगा, भारत में कितने राज्य हैं? तो भारत में 28 राज्य हैं और भारत के 6 राज्यों में आपके भारत के छह राज्यों में विधान परिषद है, किस किस राज्यों में है? तो बिहार, उत्तर प्रदेश, उसके बाद महाराष्ट्र, कर्नाटक, ठीक है, उसके बाद आइए नीचे आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। ये छह राज्यों में जो है द्विसदनीय व्यवस्था है। जबकि अगर 28 में से 6 घटाइएगा कितना बचेगा? 22 राज्य। तो 22 राज्यों में केवल आपके विधान सभा है, ठीक है, और 6 राज्यों में भी विधान परिषद भी है। तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। इतिहासकार स्मिथ ने किस शासक के बारे में यह लिखा है कि अगर वह कुछ समय और जीवित रहता तो भारतीय इतिहास के रंगमंच पर मुगल ना आ पाते? ये किसके बारे में बोला जा रहा है? तो शेरशाह सूरी के बारे में बोला जाता है। शेरशाह जो सूरी थे बहुत ही योग्य व्यक्ति थे, ठीक है, बहुत ही योग्य शासक थे। कयाल है तो क्याल क्या है, ये सारे ऑप्शन को आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। देखिए क्याल है कि जलीय भाग जो स्थलों द्वारा चारों ओर से घेर लिए गए हैं उन्हें क्या बोला जाएगा? उन्हें कयाल बोला जाएगा। जैसे कि ये जल है और इसके चारों साइड से आपके स्थल आ गए हैं, उसे घेर लिया है तो उसे कयाल बोला जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, विचार कीजिए। वर्तमान में भारत में उच्च न्यायालय की संख्या 25 है। भारत में कितने राज्य हैं? भारत में 28 राज्य हैं और जो हाई कोर्ट है 25 हाई कोर्ट है। इसका मतलब तीन राज्य में जो है हाई कोर्ट नहीं है। तो अगला अगला जो ऑप्शन है पढ़िए, पांच उच्च न्यायालयों का क्षेत्राधिकार एक से अधिक राज्य, तो गलत हो गया, क्या बताएं आपको, तीन, ठीक है। उसके बाद देखिए नौ संघ शासित क्षेत्र में से केवल दिल्ली में एक अलग उच्च न्यायालय है, तो ये भी आपका गलत है। दिल्ली का तो है ही और साथ ही आपके जो जम्मू कश्मीर है उसका भी है, ठीक है, जम्मू कश्मीर का भी आपके है। तो तीन वाला भी ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा, इसमें सही केवल एक ऑप्शन है, ठीक है, सही केवल ऑप्शन एक है तो केवल एक हो जाएगा, ठीक है, ए ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1532 में दोहरिया का युद्ध किनके बीच हुआ था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। दोहरिया का युद्ध किनके बीच हुआ था? तो हुमायूं एवं महमूद लोदी के बीच में हुआ था। परामनी क्रांति किससे संबंधित है? तो जो परामनी क्रांति है वो भिंडी से संबंधित है, जबकि मोटे अनाज उत्पादन की क्रांति किससे संबंधित है? सॉरी, जो मोटे अनाज उत्पादन किस क्रांति को बोला जाता है? तो मूल क्रांति को बोला जाता है, ध्यान रखिएगा। और जो केसर उत्पादन सबसे अधिक कहाँ पर होता है? तो जम्मू कश्मीर में केसर का सर्वाधिक उत्पादन होता है, जिसे सेफ्रॉन क्रांति बोला जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि किकली लोक नृत्य, किकली लोक नृत्य किस राज्य में प्रचलित है?
जिसे केवल महिलाओं द्वारा किया जाता है, तो किस राज्य में प्रचलित है? यह पंजाब राज्य में प्रचलित है। निम्नलिखित में किस समिति ने त्रिस्तरीय पंचायती राज पद्धति को द्विस्तरीय पद्धति में बदलने की सिफारिश की थी? तो किसके द्वारा किया गया था? अशोक मेहता समिति के द्वारा। इसकी स्थापना 1977 में और अपनी रिपोर्ट कब देता है? तो 1978 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करता है। बलवंत राय मेहता समिति आपको याद रखना है, 1957 त्रिस्तरीय व्यवस्था की सिफारिश करते हैं। नेक्स्ट है, तिलक स्वराज फंड की स्थापना किस आंदोलन को चलाने हेतु किया गया? तो तिलक स्वराज फंड की स्थापना असहयोग आंदोलन को चलाने के लिए किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सम्मिलित नहीं है? तो देख लीजिए इसमें से कौन सा विकल्प आपके सही सम्मिलित नहीं है, तो देख लीजिए। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नई दिल्ली में है, बिल्कुल ठीक है। छत्रपति शिवाजी हवाई अड्डा मुंबई में, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कोलकाता में। उसके बाद है मीनम्बकम हवाई अड्डा कोचिंग में, ये आपके गलत है, चेन्नई में, तमिलनाडु के चेन्नई में है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है? तो देख लीजिए, जब राज्यसभा इसके लिए एक संकल्प पारित करे तो बिल्कुल ठीक है। जब राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो ये भी ठीक है। जब दो या अधिक राज्य संसद से ऐसा संयुक्त अनुरोध करे तो ये भी पॉइंट आपका ठीक है। तो इसके सारे पॉइंट आपके ठीक हैं, तो इनमें से सभी, इनमें से सभी, तो डी इसका राइट आंसर होगा। शाहजहां तथा औरंगजेब के शासनकाल में लाल किला का नाम क्या था? अच्छा प्रश्न है। शाहजहां एवं औरंगजेब के शासनकाल में जो लाल किला है इसका नाम क्या था? तो आपको याद रखना है, इसका नाम जो था किला ए मुबारक, किला ए मुबारक इसका नाम था। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सम्मिलित नहीं है? इसमें से कौन सा जो विकल्प है आपके सही सम्मिलित नहीं है? तो भारत का कार्टनोपोलिस मुंबई को बोला जाता है, तो बिल्कुल ठीक है। भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद, पूर्व का बोस्टन, ये भी आपके अहमदाबाद को बोला जाता है, ना कि जामनगर को, ये आपके गलत है। उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर, ये भी आपका ठीक है। तो इसमें जो गलत कौन है? तो सी ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस एक का निश्चित कार्यकाल संविधान द्वारा निर्धारित किया गया है? बहुत ही अच्छा पॉइंट है कि निम्नलिखित में से किस एक का निश्चित कार्यकाल जो है संविधान द्वारा निर्धारित किया गया है। तो भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को जो है निश्चित कार्यकाल निर्धारित किया गया है। इनका जिक्र जो है अनुच्छेद 148 में है, इनका जिक्र जो है अनुच्छेद 148 में है, जबकि भारत का जो महान्यायवादी है इसका जिक्र अनुच्छेद 76 में है।
नेक्स्ट पॉइंट है कि गुप्तों के पतन के उपरांत अधोलिखित में से कौन सा एक नगर उत्तर भारत की राजनीतिक परिदृश्य का एक केंद्र बन गया? तो कौन सा नगर बन गया था? कन्नौज बन गया था, ठीक है। कन्नौज जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है कि प्रयागराज में किस रेलवे जोन का मुख्यालय स्थित है? अच्छा प्रश्न है कि प्रयागराज में किस रेलवे जोन का मुख्यालय है? तो आपको ध्यान रखना है ये आपके होगा उत्तर मध्य रेलवे का, ठीक है, उत्तर मध्य रेलवे का। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 2001 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक नौ लिपियां प्रचलित है? तो पश्चिम बंगाल में प्रचलित है।
अभी आप सभी को कुछ कुकर का सीटी इरिटेट कर रहा होगा तो उसे आप लोग साइड कीजिए, क्योंकि हल्का फुल्का तो चलता ही है, क्योंकि अपने पास तो कुछ है नहीं, अपना तो ऐसा ही सिंपल सा रूम है और आसपास लॉज है, नीचे में गली है, तो हल्ला वल्ला आते ही रहता है, तो उसके लिए परेशान होने की कोई भी ज़रूरत आपको नहीं है, आपको क्वेश्चन पर ध्यान देना है। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के तहत अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश के अल्पसंख्यकों को कितने वर्ष भारत में गुजारने पर नागरिकता प्रदान करने का प्रावधान है? तो अगर ये पाँच वर्ष पाँच वर्ष भारत में रहते हैं, पाँच ईयर भारत में रहते हैं, तो इन्हें केंद्र सरकार नागरिकता प्रदान कर देगी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, विचार कीजिए और इसमें से कौन सा जो कथन आपका है सही है इसके बारे में बताना है। बक्सर का युद्ध 1764 में हुआ, तो बिल्कुल ठीक बात है, जो बक्सर का युद्ध है वो 1764 में हुआ था। बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक शाह आलम प्रथम था, ये गलत है, शाह आलम द्वितीय था। बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब मीर कासिम था, ये भी गलत है। कौन था? मीर जाफर था, मीर जाफर था। तो इसमें केवल सही आपके बक्सर का युद्ध 1764 है, तो ए ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। और ध्यान रखना कि बक्सर के युद्ध के बाद जो है इलाहाबाद का संधि होता है 1765 में, इलाहाबाद का संधि होता है 1765 में। ग्लोब को दो समान हिस्सों में विभक्त करने वाला काल्पनिक रेखा किस नाम से जानी जाती है, उसे क्या बोला जाता है? तो आपको ध्यान रखना है उसे विषुवत रेखा बोला जाता है, उसे जीरो डिग्री बोला जाता है। अगर पूछा जाता है कि भारत को दो भागों में कौन सी रेखा विभाजित करती है, तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। उसके बाद है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य की राजभाषा या भाषाएं अपनाने की प्रक्रिया का उल्लेख है, तो इसका उल्लेख अनुच्छेद 345 में किया गया है। विजयनगर साम्राज्य का विस्तृत विवरण देने वाली पुस्तक जिसका नाम है मनुचरित के रचनाकार कौन है? जो मनुचरित बुक है इसके रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार हैं अल्लासानी, अल्लासानी पेदन्ना, अल्लासानी पेदन्ना, ठीक है, पेदन्ना, अल्लाह फिर से बोलते हैं अल्लासानी पेदन्ना इसके रचनाकार हैं। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक हिंद महासागर की समुद्री धारा नहीं है? हिंद महासागर की कौन सी आपके जो है एक धारा नहीं है? तो इसे आप लोग ध्यान से देखिएगा। अगुलहास जलधारा हिंद महासागर की है। वेंगुला जलधारा ये आपको ध्यान रखना है अटलांटिक महासागर की है। मोजाम्बिक जलधारा ये आपके हिंद महासागर की है, ठीक है। उसके बाद है दक्षिण दक्षिणी हिंद महासागरीय धारा, ये भी आपके हिंद महासागर की है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक याचिका अधीनस्थ न्यायालय की कार्य पद्धति का परीक्षण करती है? अच्छा सवाल है। निम्नलिखित में से कौन सी एक याचिका जो है अधीनस्थ, ध्यान रखिएगा, अधीनस्थ न्यायालयों की कार्य पद्धति का परीक्षण कौन सी याचिका करती है? तो आपको ध्यान रखना है उत्प्रेषण याचिका करती है, उत्प्रेषण याचिका करती है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस फसल में सबसे ज़्यादा प्रतिशत तेल की मात्रा होती है? तो तिल में होता है, ए इसका राइट आंसर होगा। पत्थर के औजार का प्रचलन सर्वप्रथम किस युग में प्रारंभ हुआ? तो कब हुआ होगा सोच के बताइए आप लोग। पूरा पाषाण काल में हुआ था, पूरा पाषाण काल में। निम्नलिखित में से किस कला के अंतर्गत बुद्ध को काफ़ी प्रसन्नचित मुद्रा में दिखाया गया, साथ ही उन्हें विभिन्न आसनों में सभी ज्ञान से युक्त प्रदर्शित किया गया? तो किस कला शैली में? तो इसमें आपको याद रखना है मथुरा कला शैली में, मथुरा कला शैली में। गांधार कला शैली के बारे में जो कुछ आप जानते हैं कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है संघीय व्यवस्था के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तत्व अनिवार्य नहीं है? संघीय व्यवस्था के लिए इसमें से कौन सा तत्व जो है आपका अनिवार्य नहीं है? स्वतंत्र तथा निष्पक्ष न्यायपालिका एकदम अनिवार्य है। शक्तियों का वितरण ठीक बात है, शक्ति एक के हाथ में नहीं होना चाहिए, शक्ति का बंटवारा होना चाहिए। लिखित संघ दृढ़ संविधान ये भी आपका ठीक है। संसद की प्रभुसत्ता ये नहीं होना चाहिए। प्रभुसत्ता किसका होना चाहिए? तो संविधान का प्रभुसत्ता होना चाहिए, ना कि संसद के, ठीक है। और आपको याद रखना है कि जो यहाँ पर लिखा है संसद के प्रभुसत्ता, यहाँ पर लिखाना चाहिए था संसदीय व्यवस्था होना चाहिए, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी आपके गलत है। सर्वप्रथम पहिया चाक का आविष्कार हुआ था, तो आपको ध्यान रखना है ये नवपाषाण काल में होता है, नवपाषाण काल में होता है और आपके सबसे पहले मेसोपोटामिया में हुआ था, मेसोपोटामिया में हुआ था। पृथ्वी के वर्णन के लिए Geography शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग निम्न में से किसने किया था, किसके द्वारा किया गया था? तो इरेटोस्थनीज के द्वारा किया गया था, तो सी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। संविधान सभा के निर्वाचन में डॉक्टर अंबेडकर ने निम्न में से किस दल का प्रतिनिधित्व किया था? बहुत ही अच्छा सवाल, किस दल का प्रतिनिधित्व किया था? तो अनुसूचित जाति संघ का प्रतिनिधित्व किया था। जूलियस सीजर किस देश का शासक था? जो जूलियस जूलियस सीजर था ये किस देश का शासक था? तो ये रोम का शासक था। नेक्स्ट है, गोंडवाना लैंड पेंजिया से कब अलग हुआ? तो 5.5 करोड़ वर्ष पूर्व अलग होता है। देश की रक्षा करना किस कोटि के अंतर्गत आता है? देश की रक्षा करना किस कोटि के अंतर्गत आपको आता है? तो आपको याद रखना है यह मौलिक कर्तव्य है जिसका उल्लेख इक्यावन का में है। मौलिक कर्तव्य को स्वर्ण सी समिति के सिफारिश पर हमारे संविधान में जोड़ा गया है और ध्यान रखिएगा कि टोटल ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। निम्न में से कौन सा साम्राज्य तीन महाद्वीप एशिया, अफ्रीका तथा यूरोप तक विस्तृत था? किसका जो साम्राज्य था तीन महाद्वीपों एशिया, अफ्रीका और यूरोप तक विस्तृत था? तो रोमन साम्राज्य और ईरानी साम्राज्य का जो सीमा है एशिया, अफ्रीका, यूरोप तक आपके विस्तृत था। तो ए और बी दोनों हो जाएगा, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्नांकित में से किस आकृति का संबंध नदी के कार्यों से नहीं है? तो देख लीजिए, जलप्रपात का है, गोखुल झील का भी आकार भी आकार की आकृति का भी है, जबकि वरखान का नहीं है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और लास्ट प्रश्न है कि फिल्म के प्रमाणीकरण में किस श्रेणी की फिल्म सभी वर्ग के लोग, बच्चे एवं वयस्क देख सकते हैं? तो आपको याद रखना है यू श्रेणी के मूवी जो है बच्चे एवं वयस्क सभी लोग देख सकते हैं। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें टोटल आपके पचास प्रश्न था, पचास में से आप सभी लोग कितने प्रश्न सही किए हैं इसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Thank you.